Good evening dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोई भी बच्चा, चाहे वो अप्रेंटिसशिप कर रहा हो, कर चुका हो या फिर करने की सोच रहा हो, उसके मन में एक प्रश्न जरूर आता है कि क्या एक साल की डिप्लोमा या जो डिग्री अप्रेंटिसशिप है उसको अनुभव की मान्यता है। यानी इसको हम प्रश्न के रूप में देखें तो कोई छात्र का ये प्रश्न हो सकता है कि मैंने nats portal द्वारा एक वर्ष की अप्रेंटिसशिप पूर्ण कर ली है, तो क्या मुझे एक वर्ष के अनुभव की मान्यता मिलेगी। इसी प्रश्न को हम थोड़ा सा और आगे बढ़ाएं तो मन में प्रश्न आता है, क्या एक वर्ष की अप्रेंटिसशिप के अनुभव का जो लाभ है वो सरकारी या फिर पीएसयू नौकरियों में मिलेगा? तो प्राइवेट में तो मिलता ही मिलता है, बस मन में ये आता है कि कोई सरकारी नौकरी सरकारी विभाग से निकली या पीएसयू सेक्टर में निकली और उसमें एक वर्ष का अनुभव मांगा गया हो, तो क्या ये जो अप्रेंटिसशिप के रूप में हमने ट्रेनिंग की थी एक साल की, तो क्या वो अनुभव के रूप में हम वहाँ पर लगा सकते हैं? तो मेरा बच्चों जवाब आपको है कि हाँ, एक साल की जो आपने अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की है उसको आप अनुभव के रूप में लगा सकते हैं और उसको आपकी पूरी की पूरी उसको मान्यता है, क्योंकि ये nats portal यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा बनाया गया है और इसका सर्टिफिकेट भी आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और nats portal के थ्रू जारी किया जाता है। आपको पता है कि कोई भी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग को जो पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के छात्र करते हैं टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के नाम पर, या फिर डिग्री अप्रेंटिसशिप के रूप में जो बीटेक, बीई या फिर अन्य जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स होते हैं वो जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग करते हैं, उसकी अवधि सामान्यतः एक वर्ष की होती है और एक वर्ष का जब आप ट्रेनिंग सफलतापूर्वक पूर्ण कर लेते हैं तो उसमें आपको एक सर्टिफिकेट भी जारी किया जाता है। तो बच्चों, इस संबंध में जो आपके मन में ये जो जिज्ञासाएं हैं कि इसमें सरकारी या पीएसयू नौकरियों में जब कोई वैकेंसी निकलेगी उसमें अनुभव मांगा जाएगा एक साल का, तो हमारी इसको माना जाएगा, मान्यता मिलेगी या नहीं जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है हमारी, तो उसको बच्चों मैं आपको एक ऑर्डर दिखा देता हूं जो कि MHRD द्वारा जारी किया गया था, तो उससे आपके मन की जो भ्रम है, जो शंकाएं हैं वो दूर हो जाएंगी। तो आइए उस ऑर्डर को देख लेते हैं। तो बच्चों, ये है वो ऑर्डर जो कि जारी किया गया था ministry of human resource development department of education द्वारा 6 मई 1997 को। तो बच्चों, इसमें अगर आप देखिए तो ये सभी के लिए जो भी ऑल एम्प्लॉइंग मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, प्लानिंग कमीशन है और ब्यूरो ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज हैं, सभी के लिए ये पत्र जारी किया गया था। और इसमें आप इसका विषय है तो देखिए, 1 year apprenticeship training of graduate engineers, technician यानी डिप्लोमा एंड 10+2 वोकेशनल अप्रेंटिसेस होता है उसके एक्सपीरियंस के रिगार्डिंग, यानी इसके संबंध में। तो बच्चों, इसमें सारी चीज़ें कमेटी के सामने जो डेटा तथ्य प्रस्तुत किए गए उसके अनुसार ये है जो निर्णय निकल करके आया इन सभी के लिए कि ये देखिए, इनको ये रिक्वेस्ट किया गया, ये बाद में दिया गया कि you are requested to implement the decision of CAC regarding 1 year practical training undergone by these categories of apprentices in different industries oblique establishments etcetera As 1 year experience for the purpose of employment under central oblique state establishments etcetera। यानी कि कहीं भी यदि एम्प्लॉयमेंट यानी वैकेंसी आती है किसी केंद्र सरकार के विभाग में या पीएसयू में या फिर स्टेट के जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हैं उनमें या पीएसयूज में, तो उसमें एक साल की जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है, अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग किसी छात्र या छात्रा ने की है तो उसको अनुभव को पूरी मान्यता दी जाए। ये आदेश देखिए फाइनली इन्होंने इसको जारी किया सभी डिपार्टमेंट्स को, चाहे वो केंद्र के हों, चाहे वो राज्य के और चाहे वो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हों। तो बच्चों, आपके मन का जो भ्रम है, जो डाउट है या आपके मन में जो जिज्ञासा थी वो दूर हो गई होगी और मुझे उम्मीद है कि आप अब अच्छे मन से आप अपनी जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है वो पूर्ण करेंगे। यदि आप कर रहे हैं, यदि आप करने के इच्छुक हैं तो उसको एक साल पूरा अवश्य करेंगे और यदि आप कर चुके हैं तो भी आपकी जिज्ञासाओं का समाधान हो गया होगा। तो कहीं भी यदि पीएसयूज में या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में अनुभव मांगा जा रहा है एक वर्ष का, तो आप अपना सर्टिफिकेट वहां पर अनुभव के रूप में लगा सकते हैं बिना किसी हिचकिचाहट के। तो बच्चों, ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह की उपयोगी जानकारी के साथ नेक्स्ट टाइम आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।